नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे current affairs की, और current affairs होंगे 1 से 16 दिसंबर तक के। 1 से 16 दिसंबर के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में रखा गया है। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो जितना ये जानना जरूरी है कि क्या पढ़ना है, उतना ये भी जानना जरूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है। इसलिए एक रणनीति बनाइए और रणनीति के तहत सबसे पहले महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़िए, महत्वपूर्ण टॉपिक्स को पढ़िए, उसके बाद में कम महत्वपूर्ण टॉपिक्स को पढ़िए। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है कि पर्सन ऑफ द ईयर 2018, ये बहुत पूछा जाता है, चाहे वो पीसीएस हो या आईएएस हो या कोई भी प्रतियोगी परीक्षा। तो पर्सन ऑफ द ईयर के विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं: Jamal Khashoggi, Vladimir Putin, Nadia Murad और नासा। तो जो इसका सही आंसर है वो जमाल खशोगगी। जमाल खशोगगी ये पत्रकार हैं, सऊदी अरब के पत्रकार थे और इनकी हत्या हो गई थी तुर्की के राजदूतावास में, इस्तांबुल में इनकी हत्या की कर दी गई थी और इसलिए इनको इनकी पत्रकारिता की वजह से पर्सन ऑफ द ईयर 2018 का पुरस्कार दिया गया है। इसमें एक बात और बहुत ज़रूरी है कि ये पुरस्कार इनको मरणोपरांत दिया गया है और मरणोपरांत पुरस्कार पाने वाले अब ये पहले व्यक्ति हो गए हैं। पिछली बार पर्सन ऑफ द ईयर 2017 का पुरस्कार एक मीटू अभियान को दिया गया था, यो, जो कि महिलाओं के यौन शोषण से संबंधित था। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है कि कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू के उत्सर्जन में भारत का कौन सा स्थान है? फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ और सेवेंथ, इस तरीके के विकल्प हो सकते हैं। तो इसका उत्तर आप भी दे सकते हैं, अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में दीजिए। फिलहाल जो भारत का स्थान है वो चौथा स्थान है। पहला स्थान चीन का है, 27% ये उत्सर्जित करता है, और दूसरा यूएसए का है लगभग 15%, 15%, और फिर तीसरा स्थान यूरोपीय संघ का है, 10% कार्बन का उत्सर्जन करता है, और फिर चौथा स्थान जो आता है वो भारत का है, भारत लगभग 6.5% कार्बन का उत्सर्जन करता है। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है, 2018 के लिए किसी हिंदी साहित्यकार को साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्रदान किया गया है। साहित्य अकेडमी पुरस्कार कई लोगों को दिया गया है, लेकिन यहाँ पर बात हो रही है हिंदी साहित्यकार की, तो आप लोग याद रखिए। विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं: ममता कालिया, शुभा मुदगल, चित्रा मुदगल और नामवर सिंह। तो इसका सही आंसर है चित्रा मुदगल। आप लोग नोट कर लीजिए, चाहे याद कर लीजिए। इनका एक उपन्यास था नाला सोपारा पोस्ट बॉक्स नंबर 3, नाला सोपारा पोस्ट बॉक्स नंबर 203। इस ये जो उनका पूरा उपन्यास था, इस उपन्यास के लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड 2018 प्रदान किया गया है। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है कि जी सेट 11 किस तारीख को लॉन्च किया गया था? विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं, 2 दिसंबर, 5 दिसंबर, 14 दिसंबर और 10 दिसंबर। दोस्तों इसका सही जो आंसर है वो तो 5 दिसंबर है। 5 दिसंबर को जी सेट ग्यारह भेजा गया था। इसमें कई तरीके की जानकारी है, वो आप लोग ले लीजिए। जैसे कि जी सेट ग्यारह कहाँ से भेजा गया, तो ये फ्रेंच गुयाना से भेजा गया था। किस रॉकेट के द्वारा भेजा गया था ये उपग्रह, तो वो था एरियन फाइव, फ्रेंच गुयाना के एरियाने, एरियाने फाइव, एरियाने फाइव नामक सैटेलाइट से ये उपग्रह भेजा गया था फ्रेंच गुयाना से। और ये इसका काम क्या है, ये भारत में ब्रॉडबैंड बैंड जो सेवाएं हैं उनको उन्नत बनाने के लिए, उनको अच्छा करने के लिए ये उपग्रह भेजा गया है। और यह जो उपग्रह है ये भारत का अब तक सबसे भारी उपग्रह, इसका वजन पाँच हज़ार आठ सौ चौवन किलो, पाँच हज़ार आठ सौ चौवन के जी इसका वेट है। तो ये इसके बारे में डिटेल्स हो गई। इसके बाद में हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में किस देश ने ओपेक से बाहर होने की घोषणा की है। ये गलत लिखा है, यहाँ पर ओपेक है जो तेल निर्यातक देश, देशों का समूह होता है, O P E C, OPEC. तो इसके जो विकल्प हो सकते हैं वो हैं, देखिए, कतर, ईरान, सऊदी अरब और इराक। ये जितने भी देश हैं ये सब तेल निर्यातक देश हैं, यहाँ पर तेल पैदा होता है और ये निर्यात करते हैं। उनसे जो है कतर जो है इसे बाहर होने की घोषणा की है, कतर ओपेक से बाहर हो जाएगा। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है कि जी ट्वेंटी समूह के देशों का तेरहवां सम्मेलन कहाँ हुआ? विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, शंघाई, सिंगापुर, ब्यूनस आयर्स और जकार्ता। इसका सही आंसर है अर्जेंटीना का राजधानी ब्यूनस आयर्स, जहां पर हाल ही में प्रधानमंत्री जी गए थे। ये दो दिसंबर को संपन्न हुआ था। कुछ बातें और हैं जी ट्वेंटी के बारे में जो आप लोगों को जानना चाहिए कि जैसे कि जी ट्वेंटी का जो गठन है ये उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था और पिछली बार जो ये हुआ यानी कि पिछले साल ये जर्मनी के हैमबर्ग में संपन्न हुआ था। इसमें जो भी प्रमुख देश हैं उनके केंद्रीय बैंकों का गवर्नर और वहाँ के जो वित्त मंत्री हैं फाइनेंशियल, उसका ये संगठन है। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय बैंक के पच्चीसवें गवर्नर किसे बनाया गया है? विकल्प हो सकते हैं शशिकांत दास, अमिताभ घोष, आर के सिंह, कृष्णमूर्ति मुखर्जी। तो ये तो आपको पता होगा ज़्यादातर विद्यार्थियों को कि जो उर्जित पटेल हैं उन्होंने इस्तीफा दिया है हाल ही में, उसके बाद में शशिकांत दास को भारतीय आरबीआई का पच्चीसवां गवर्नर बनाया गया। ये भी याद रखिए कि ये किस क्रम के गवर्नर हैं, तो ये पच्चीसवें क्रम के गवर्नर हैं।
फिर अगला प्रश्न है कि 2019 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया है, यानी कि कौन मुख्य अतिथि होंगे। विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं, साइरिल रामफोसा दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं, डोनाल्ड ट्रंप ये अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, व्लादिमीर पुतिन ये रूस के राष्ट्रपति हैं और इमरान खान ये पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं। इसका सही आंसर है दक्षिण अफ्रीका के साइरिल रामफोसा। वास्तव में पहले डोनाल्ड ट्रंप को आने की अटकलें थी, उनसे कहा गया था, लेकिन व्यस्तता की वजह से वो नहीं आ सके, उन्होंने मना कर दिया है। और इस बार दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति साइरिल रामफोसा भारत आएंगे, गणतंत्र दिवस में मुख्य अतिथि होंगे। ये दक्षिण अफ्रीका के दूसरे राष्ट्रपति हैं। इसके पहले नेल्सन मंडेला भी भारत में आ चुके हैं मुख्य अतिथि के रूप में। उन्नीस सौ पंचानवे में नेल्सन मंडेला भारत आए थे। साइरिल रामफोसा ये हाल ही में निर्वाचित हुए हैं, हाल ही में इनको नियुक्त किया गया है और ये गांधीवादी विचारक हैं, गांधीवादी नेता हैं माना जाता है। गांधी जी के नाम पर कई सारी इन्होंने यात्राएं की हैं और किताबें भी लिखी हैं। इसके बाद में एक और बहुत एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और परीक्षाओं में हर तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, कुछ हिस्ट्री से, कुछ पॉलिटी से, कुछ महिला अधिकारों से संबंधित और कुछ जलवायु परिवर्तन के। आजकल जो ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो खास तौर से महिला सशक्तिकरण और जलवायु इत्यादि से संबंधित। तो ये जो प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का जलवायु शिखर सम्मेलन सीओपी सीओपी का जो फुल फॉर्म होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता है, और कोप ट्वेंटी फोर का सम्मेलन कहाँ हुआ? तो इसके जो विकल्प हो सकते हैं बर्लिन, पेरिस, टोरंटो और कोताविस। इसकी इसका जो सही आंसर है वो कोताविस है, पोलैंड का एक शहर है। यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ का जलवायु शिखर सम्मेलन कोप ट्वेंटी फोर संपन्न हुआ। ये सम्मेलन जो है चौदह दिसंबर को खत्म हुआ, संपन्न हुआ है। लगभग दस दिन यह सम्मेलन चला और इसमें बहुत जलवायु परिवर्तन को लेकर के बहुत सारी बातें हुई, चर्चा हुआ और संधियां इत्यादि हुई। इस सम्मेलन में लगभग 190 देशों के 20,000 प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। इसके बाद में अगला प्रश्न है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, चूँकि ये सम्मेलन भारत में होने जा रहा है और इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं। और जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन भारत में किस वर्ष संपन्न होगा? विकल्प इस तरीके के हो सकते हैं 2019, 2020, 2021, 2022। तो इसका जो सही आंसर है वो आप लोग देख रहे हैं 2022। 2022 में भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होंगे और यहाँ पर जो है जी ट्वेंटी का सम्मेलन भी किया जाएगा। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है ये भी काफ़ी अच्छा है कि किस वैश्विक नेता से हाल ही में नोबेल पुरस्कार वापस ले लिया गया है? विकल्प हैं Aung San Suu Kyi, Barack Obama, Kailash Satyarthi, Dalai Lama. इसका सही आंसर है म्यांमार की नेता आंग सान सूची। चूंकि रोहिंग्या वाला मामला था, मानवाधिकार को लेकर के बहुत चर्चा हुई कि इनकी जो भूमिका थी वो अच्छी नहीं रही, इसलिए इनसे शांति का नोबेल पुरस्कार वापस ले लिया जाए।
और इसके बाद में एक और प्रश्न है, खेलों से संबंधित है कि आईसीसी का आधिकारिक प्रायोजक किस कंपनी को बनाया गया है। विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं सैमसंग, ओप्पो, रिलायंस और रॉयल स्टैग। इसका सही आंसर है रॉयल स्टैग। अब रॉयल स्टैग इसकी स्पॉन्सरशिप इसने ले लिया है और अब आपको रॉयल, रॉयल स्टैग के जो पोस्टर इत्यादि, विज्ञापन इत्यादि है उस पर इसका अधिकार हो गया है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहे हो तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। आप लोग वीडियो देखते तो हैं मगर लाइक नहीं करते हैं। लाइक करेंगे तो इसी तरीके को के और अधिक वीडियो मैं आप लोगों को बना सकूँगा, तो आप लोग लाइक कर लीजिए। और जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब भी कर लें। खैर अब हम लोग देखते हैं अगला जो प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने किसको मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया है। विकल्प इस तरीके से हो सकते हैं 2019, 2020, 2021, 2022, 2023। तो इसका सही आंसर है 2023। 2023 मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र से संबंधित बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं, आप लोग इसको भी नोट कर लीजिए। और अब है आपके लिए एक प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो आइए देखते हैं, पीयू जोरामथंगा किस प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं? विकल्प हैं नागालैंड, मिजोरम, तेलंगाना और मणिपुर। ये चार आंसर ऑप्शन है, आप बताइए कि पीयू जो, जोरामथंगा किस प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गए आज के current affairs, आज की अपडेट। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।